नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है exampathfinder में, जहां हम आपके लिए government jobs, competitive exams, admission और वैकेंसी से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और अलर्ट्स लेकर आते हैं। इसके लिए आप हमारे प्लेटफॉर्म alert dot exam pathfinder dot com पर विजिट कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो हमारा ऐप जो है E P F alert app, उसको भी प्ले स्टोर से इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, मैं वीकली ऐसी कुछ इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आती हूँ, पर्टिकुलर पोस्ट, पर्टिकुलर उनकी जॉब प्रोफाइल, उस पोस्ट की, अ, जॉब प्रोफाइल जो है, उस पोस्ट की जो सैलरी डिटेल्स हैं, या फिर पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के लिए, ताकि आपको उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी मिल पाए। तो ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ बने रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो आज की वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ sashastra seema bal के बारे में। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, बहुत ही बहुत सारे लोग हैं जो इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जो इसमें जाना चाहते हैं। तो इसीलिए मैं इस, इसकी इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आई हूँ, ताकि आपको इसके बारे में डिटेल जानकारी मिल पाए, क्योंकि बहुत से लोग हैं जो इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं बट उनके पास पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं होती। तो बढ़ते हैं डिटेल इन्फॉर्मेशन की तरफ। तो sashastra seema bal के बारे में मैं बात करने वाली हूँ। तो ministry of home affairs government of India ने SSB recruitment 2023 का जो नोटिफिकेशन है ऑफिशियल वेबसाइट पे रिलीज़ कर दिया गया है। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है S S B R E C T T dot G O V dot in और टोटल 1656 वैकेंसी जारी की गई हैं SSB recruitment 2023 के लिए। और वो इन सभी पोस्ट के लिए जारी की गई, Assistant कमांडेंट वेटरिनरी के लिए, sub inspector, assistant sub inspector, ASI, stenographer और हेड कांस्टेबल, कांस्टेबल, इन सभी के लिए ये वैकेंसी जारी करी गई है। टोटल 1656 वैकेंसीज हैं। तो आप इसको देख सकते हैं। और ये नोटिफिकेशन 2023, अ, का नोटिफिकेशन जिनके द्वारा जारी किया है, जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो भी कंप्लीट हो चुका है और कैंडिडेट्स जो हैं अब वेट कर रहे हैं ssb के एग्ज़ाम डेट के बारे में। तो I hope आप लोगों ने फॉर्म फिल कर दिए होंगे, बट फिर भी इसकी बेसिक इन्फॉर्मेशन के लिए मैं ये वीडियो लेके आई हूँ। इसकी जो एग्ज़ाम डेट है वो भी रिलीज़ कर दी जाएगी ऑफिशियल्स के द्वारा। तो अब इसके बारे में जानकारी चाह-, जानते हैं कि इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो इसके लिए एज लिमिट होनी चाहिए 20 से 25 साल के बीच में, और एज रिलैक्सेशन है 5 साल का S C S T candidates के लिए और 3 साल का है ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए। और कैंडिडेट्स ने ग्रेजुएशन की होनी चाहिए किसी भी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से। अब जिसका SELECTION PROCESS है, जो बहुत ही ज़रूरी, अ, जानकारी है, तो ये मल्टी स्टेज प्रोसेस है और ये इसमें written exam, physical efficiency test और मेडिकल एग्ज़ाम भी होता है। तो ये ऐसा कुछ SELECTION PROCESS है जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। सबसे पहले रिटन एग्ज़ाम होगा, उसके बाद फिजिकल टेस्ट होगा, जो भी पोस्ट है उसके हिसाब से फिजिकल टेस्ट होता है, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, उसके बाद लास्ट में होता है मेडिकल एग्ज़ाम। तो ये इसका SELECTION PROCESS है।
और उसके बाद हम जानते हैं कि जो ssb है इसके अंदर जो भी पोस्ट होती है उनकी रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या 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 होती हैं। तो थोड़ी बहुत जो रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं वो पोस्ट वाइज डिफर करती हैं। अलग अलग पोस्ट की थोड़ी सी डिफरेंट डिफरेंट थोड़ी बहुत डिफरेंस होता है रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में उनकी जॉब प्रोफाइल में, बट जो बेसिक रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो मैं आपको बताती हूँ। तो जो भी बॉर्डर असाइन किया जाता है उस उनको सिक्योर रखना होता है और जो भी वहाँ के आसपास के लोग हैं, जो भी वहाँ पे लोग रह रहे हैं बॉर्डर एरियाज़ में, वहाँ पे सेफ गार्ड रखना होता है और एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी को प्रमोट करना होता है। जो भी ट्रांस बॉर्डर क्राइम्स है उससे बचाना होता है, स्मगलिंग और कोई भी अन्य इलीगल एक्टिविटीज़ है उन सभी से इनको बचाना होता है। और कोई भी अनऑथराइज एंट्री और एग्जिट है इंडिया की टेरिटरी से, उससे प्रिवेंट करना होता है कि कोई भी अनऑथराइज इंसान दूसरे बॉर्डर से आ ना पाए। साथ ही कोई भी अन्य ड्यूटी जो असाइन की जाती है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, ssb जो है वो डेवलप किया जाता है लॉ और ऑर्डर, काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन और इलेक्शन ड्यूटी। तो जो भी काम सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता है वो सभी उनको परफॉर्म करना होता है। तो ये सभी की रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है ssb की, बाकी थोड़ी बहुत पोस्ट की थोड़ी बहुत डिफरेंस होता है। मैं आपको बेसिक जो कॉमन रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हो रही है उसके बारे में बता रही हूँ। तो आप देख सकते हैं रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की भी जानकारी है यहाँ पे, तो आपको पता चल पा रहा होगा कि इसमें क्या काम होता है, क्या क्या काम करने पड़ते हैं। मोस्टली जो है ये जो भी बॉर्डर ऑथराइज किया जा रहा है उसका ध्यान और उसकी सेफ्टी रखनी होती है, क्योंकि ये बॉर्डर जो असाइन किया जाता है आपको वहीं रह के वहीं पर उनका सेफ गार्ड देखना होता है, उनकी सेफ्टी देखनी होती है। अब बात करते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट सैलरी के बारे में। तो मैंने डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट की डिफरेंट डिफरेंट सैलरी यहाँ लिखी है। Assistant कमांडेंट वेटरनरी की जो पे लेवल है वो है लेवल 10, 56,100 से 1,77,500। सब इंस्पेक्टर एसआई टेक की है लेवल 6, 35,400 से 1,12,400। एएसआई पैरामेडिकल स्टाफ के लिए है लेवल 5, 29,200 से 92,300। एएसआई स्टेनो की है पे लेवल 5, 29,200 से 92,300। हेड कांस्टेबल टेक के लिए है पे लेवल 4, 25,500 से 81,100। और कांस्टेबल ट्रेड्समैन का है पे लेवल 3, 21,700 से 69,100। तो ये कुछ सैलरी डिटेल्स हैं। तो आप देख देख सकते हैं कि ये बहुत ही रेप्यूटेड पोस्ट है इसमें और काफ़ी रेप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशन और सैलरी भी काफ़ी अच्छी प्रोवाइड की जा रही है। तो अगर आप इसके लिए अगर आपने फॉर्म भरे हैं तो I hope आपको ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी मिल पाई होगी, आपको इन्फॉर्मेशन क्लियर हो पाएगी कि इसका क्या क्या SELECTION PROCESS है, क्या क्या सैलरी प्रोवाइड की जा रही है और क्या क्या इसमें काम करना होता है। तो I hope आपको ज़्यादा ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल पाई होगी। ऐसी वीडियोस के साथ बने रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसी वीडियोस मैं हर हफ्ते लेके आती हूँ।
उसी के साथ इससे रिलेटेड अगर आप कोई भी इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहते हो तो आप हमारे community platform community dot exampathfinder dot com पर विजिट कर सकते हैं। इसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। Government job updates, government job notifications, admission updates, admission notifications के लिए आप alert platform alert dot exampathfinder dot com पर विजिट कर सकते हैं, या फिर हमारा ई पी एफ अलर्ट ऐप को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। और ऐसी और भी वीडियोस हैं हमारे चैनल पे, डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हैं, उनके भी कुछ लिंक्स, अ, मैं डाल दूंगी। तो और भी वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को गो थ्रू कर सकते हैं। आपको जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो, अ, उसकी आप जानकारी ले सकते हैं। तो वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें।